हेलो दोस्तों, welcome back. आज मैं आपकी दोस्त poonam फिर से आप लोगों के सामने बच्चों से जुड़ी, आपके अपने बच्चों से जुड़ी कुछ खास बातें आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ। दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि हमें कुछ ऐसा ज़रूरी काम आ जाता है कि हमें हमारे बच्चों को घर में अकेले छोड़ के जाना पड़ता है, क्योंकि आजकल जो माँ बाप हैं वो ज़्यादातर सभी लोग कामकाजी हैं। तो आप जब भी बच्चे को घर में अकेला छोड़कर जाएं तो इन पांच बातों पर आप हमेशा ध्यान रखें। आप लिख लीजिए, रट लीजिए, ये पांच बातें आपको हमेशा ध्यान रखनी है जब भी आप अपने बच्चों को घर में अकेला छोड़कर जाएंगे। माता पिता दोनों ही कामकाजी होने के कारण बच्चों को अक्सर घर में अकेला रहना पड़ता है। बच्चों को अकेला छोड़ते समय ये चीज़ें आप उन्हें अच्छे से समझा दें। तो पहली बात, बच्चे को घर के किसी एक कोने या एक कमरे में कभी बंद ना करके जाएं। इससे न केवल वह डर जाएगा, बल्कि कोई ऐसी अनहोनी हो सकती है कि वो बच्चा बाहर निकल ही ना पाए। ठीक है, तो आप बच्चे को कभी भी किसी जगह पर, किसी कोने वाले कमरे में या किसी कोने की जगह में आप उसे लॉक करके बिल्कुल बाहर नहीं जाएंगे। दूसरी ज़रूरी बात, बच्चे को अपने सामने दरवाज़ा बंद करना और दरवाज़ा खोलना सिखाइए। आपके बच्चे को दोनों चीज़ें आनी हो चाहिए, जो डोर है उसे लॉक करना भी और अनलॉक करना भी। उसे यह भी बताएं कि ऊपर की कुंडी लगाने की जगह वह नीचे की कुंडी लगाए, क्योंकि कई बार ऐसा हो जाता है कि बच्चे जो है उनकी हाइट इतनी नहीं होती, वो ऊपर की कुंडी नहीं खोल पाते, तो बच्चे ऊपर की कुंडी की जगह नीचे की कुंडी का प्रयोग करें। तीसरी जरूरी बात, खाने पीने की चीज़ों के बारे में बच्चे को आप बता कर जाएं कि यहाँ यहाँ ये ये चीज़ें रखी हुई हैं, ताकि अगर उसे भूख लगे तो वो किचन से उन सब पर्याप्त चीज़ों को लेकर खा ले। चौथी बात, बच्चों को कुछ होमवर्क देकर ज़रूर जाएं, जिससे वह उसमें व्यस्त रहेगा, उसका मन लगा रहेगा। अगर होमवर्क ना हो तो आप उसे कुछ भी ऐसा क्रिएटिव काम दे सकती हैं जिससे आपका बच्चा जब अकेला है तो वो बोर फील ना करे, उसे डिस्कम्फर्ट ना हो। पांचवी और सबसे ज़रूरी बात दोस्तों, बच्चे के पास एक मोबाइल फ़ोन ज़रूर होना चाहिए जब बच्चा आपका घर में अकेला है, ताकि अगर कोई भी परेशानी हो तो वो तुरंत आपको सूचना दे सके। और आपके नंबर, जो फैमिली मेंबर है इम्पोर्टेंट, उनके नंबर उसकी स्पीड डायल पर होने चाहिए। वो आप बच्चे को सिखा दें कि उन्हें किस तरीके से डायल करना है। तो आगे से जब भी आप अपने बच्चों को अकेला छोड़कर जाएंगे, इन बातों का ज़रूर ध्यान रखेंगे। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए वीडियोस को और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, जिससे कि वो भी ये इम्पोर्टेंट बातें समझ सकें और सीख सकें। Thank you so much for watching my channel.